चोड़ दो मुझे, पीस मुझे चाने तो चोड़ा, चोड़ा मुझे चाने तो मुझे मेरा दोस्त है न, वो सब देख लेगा बाटो, जाना है, गोरेगा उजाना था, बैठ जाओ, बैठ जाओ जदेल जच को अरुका कि लेकी कि घुरप सारा हुझ एडिप टुर inte अजाने रियाτοा हुग ह स्लेटर का का वी अरुका कि एडें outta पत आर हुग बफ एलो добल Хaux 2 × भ घर से बाग के आते हैं और अपना शिकार बन जाते हैं अब बताओ इनका क्या करें क्या करें? वही जो हमेशा करते हैं अच्छा ठीक है वही जो हमेशा करें यात्रीगण किरप्या ध्यान दे सर्विस नमबर 6477 बस्टेंड नमबर 2 से रवाना होने के लिए तयार है सुनो बेटा कौन हो तुम? कहा जाना है? मैं बहुत देर से तुम्हें देख रहा हूँ लगता है कुछ परेशान हो कोई प्रॉब्लम है क्या? तुम यही सोच रहा हो ना कि यह मुझसे क्यों बात कर रहा है? मेरा नाम मुर्ती है ओफिस के काम से चनने जा रहा हूँ बस मिस हो गई और दोपार के दोवेजे तक कोई बस नहीं है पता नहीं क्यों तुम्हें देखकर तुम्हारी परेशानी जानने का मन किया इसलिए पुछ रहा हूँ देखो बेटा किसी को परेशानी में देखकर चुप रहना मुझे नहीं आता मेरा मानना है कि किसी को परेशानी बताने से मन का बोजहलका होता है मुझे बड़ा मान कर नहीं अपना दोस्त मान कर अपनी परेशानी बताओ मुझे बताने से तुम्हारे दिल का दर्द पुरा नहीं लेकिन थोड़ा तो कम होगा मेरा नाम सूर्या है मैं पोलावरम के एक छोटे से गाउं से हूँ जब मैं दस साल का था तब ही मेरे माता पिता की मौत हो गई बाद मैं कुछ दिन अपनी मौसी के आ रहा उन्हें परिशानी हो गई इसलिए वहाँ से राजमिंडरी आ गया वहाँ बाशा नाम के आटो ड्राइवर ने मुझे पाला उसने मेरी देवबाल की बड़े होकर मैं भी एक आटो ड्राइवर बन गया ठीक है देखता हूँ जी नमस्ते हाँ ठीक है आप आये ना बैठिये नमस्ते नमस्ते हाँ बोलिये मेरी वेटी की शादी के लिए बैंक में जमा गया हो पैसा विड्रो करके पैसो का बैग आटो में ही भूल गये सर आप इतने लपरवा कैसे हो सकते है कोई छोटी मोटी रिकम थी जो रखके भूल गये ऐसा मत कही है सर पासे नहीं मिले तो हमारे पास मरने के सिमा कोई रास्ता नहीं है साहब जी आप ही कुछ कीजिए ना साहब जी ठीक है ठीक है आपको आटो का नमबर याद है क्या अच् वह बहुत चालाक है सर ऐसे लड़के के आटो में बैक भूल गये अब तक तो वह किसी लड़की के साथ गुआ भी चला गया होगा अब आपको भगवान ही बचा सकते है कुछ पता चला है तो आपको बताऊंगा डिटेल्स देखे जाए सर ये बैग अमारा ही ये बेटा आटिया बैग मेरे आटो में भूल गये थी हर जगा ढूंड़ा पर आपका ही मिली नहीं इसलिए मैं पुल स्टेशन आ गया देख लीजे सारी चीज़े हैं या नहीं सब है जी तुम्हारा हैसान जिन्दगी पर नहीं भूल सकता है खुश रहो बेटा तुम्हारा नाम क्या है सर सूरिया शाबाश तुम्हारे जैसे लोगों पर गर्व होता है कि पिट अप चलता हूं सर श्क्रिया बेटा रेल्वे स्टेशन चलोगे बैठी है सर जल्दी चलो बेटा रेन का वक्त हो गया है कबराये मत सर मैं आपको शॉटकट से लेकर जाऊंगा दो मिनट में आपको स्टेशन पहुचा दूंगा देखना इस टेशन के पीछे का रास्ता है ट्रेन से पहले आप पहुंचाएंग यह लो बेटा सर चुट्टा नहीं है क्या अरे नहीं है बेटा है अंधा है क्या उतर निशे उतर उतर तुम इंसान है जानवार इतना बड़ा ओटो दिखाई निदिया है वी सड़क पे ओटो क्यूं खोड़ा करके रखा है यह सड़क तरे बाप की है क्या अरे बगवास क दूंगा कुरना बंद कारो निकल लिया से ये लीजे सर ज्छू गया है दिल को कोई लग रहा है यूँण अरे आगे क्यों नोगती है गायत्री कॉलेज प्यार की तू कोई तस्वीर है तू ही मेरे हाथों की लकीर है चांद उतर आया है जमी पर लग रहा है यूँ छूग गया है दिल को कोई लग रहा है यूँ कितना हुआ मैडम आटो का रेट नहीं मीटर कितना हुआ बताओ 120 हुआ मैडम क्या 120 चोरस्ते से कॉलेज तक का 60 भी नहीं होता तुम्हारे आटो में एस ही है क्या जो डबल किराया ले रहे हो चाहो तो आप मीटर देख लो वो तुम्हारा मीटर है 120 क्या 420 भी दिखाएगा तुम जैसे घुमाओगे वैसे घुमेगा तुम पढ़े लिके नहीं हो लेकिन सॉफ्ट्रे वालों से ज्यादा टिकनोलिजी यूज़ करते हो सच कह रहा हूँ मैडम आप खुद ही देख लो रोज आती हूँ मुझे पता है 30 रुपे बनता है वही दूँगी अगर मुझसे ज्यादा बहस की ना तो पुलिस को बुला कर तुम्हें और तुम्हारे ओटो दोनों को अभी के अभी अंदर करवा दूँगी अंदर? सुबह सुबह घाटा करवा दिया क्या हूँ अगीता बेवकूफ खुद को शाना समझता है मेरे सामने स्मार्ट बन रहा था इसलिए मूठ खराब हो गया क्या जहगडा कर ना यार यार जुद आ जुद आकर सेब पर गिरे या सेब आकर चाकू पर गिरे उह इसा बाद की तुम्हारे ना यार चाने दे चल क्लास का टाइम हो रहा है सूपाब इसा लग रहा है तालाब की सारी मशलीय सड़क पर आगई है क्या चाल है, क्या ढाल है, शोरूम से निकली नई गाडियो की तरह चछा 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 चमक रही है शायद नंबर प्लेट नहीं मिला है, रजिस्ट्रेशन नहीं हुई है, शायद, क्या बोला? वही यार, गले में मंगोल सुत्रा नहीं है ना, लगता है किसी की शादी नहीं हुई है लड़कियां देखने में सुंदर होती है, लेकिन करेक्टर शॉक देता है क्यों यार, ऐसा क्यों कह रहा है कल एक सुंदर लड़की मिली थी, देखने में एकदम हिंदी फिल्म की हिरोई जैसी लेकिन उसका केरेक्टर एकदम इंगलिक्ष फिल्म की विलेन जैस है अच्छा अरे भाड़ा दियान ही उपर से मुझको धमकी देकर चलिगे अच्छा लगता है लड़कियों से बचका रहना पड़ेगा अब लड़कियों को नहीं बिटा हूँगा चलती हूँ मा अरे गीता रुख जा नाश्ता तो करके जा बिना खाये नहीं जाते बेटा प्रोजेक्ट वर्क है मा गादी नगर जाकर वहां से कुछ सामाल लेना है और फिर ठीक है पहले बैट पता नहीं कौन से प्रोजेक्ट से रोज ऐसा करेगी तो कैसे चलेगा हमेशा जल्बाजी अरे रुक तो गीता अरे वीर अधी गीता को गांधी नगर में काम है जरा लेका जातो ठीक है चलो मुझे क्या देख रही तू जाना द्यान से लेका जाना इसे ठीक है हाई हाई कैसी हो मैं ठीकू तुम कैसे हो कौन है तो गीता से बात कर रहा है यह मेरी है ध्यान दरना इस बात को दुबारा बात की तो मार दूँगा मार डालूँगा मैं जिससे बात करूँ उसे मार दोगे हमेशा ऐसा ही करते हो इसलिए तुम्हारे साथ नहीं आती इतनी देर क्योंकि क्या करती रास्ता में बहुत ट्राफिक की ठीक है चल क्या हो अगीता इस बेवकूफ के साथ इसलिए नहीं आती हमेशा यही होता है किसी से भी मार पीट करने लगता है हां मेरा दुपट्टा जल्दी चल जल्दी चल जल्दी चल जल्दी चल ऑटो ऑटो जल्दी चल चला तो रही हूं हां हां इस तरफ से चल जल्दी चल जल्दी कर जान भूज के ऑटो भगा रहा है अरे सुनो जल्दी चलो कवेरी मेरी जान आ रहा हूं इस्ट्रेशन के पास ही हूं अरे तुम चिंता मत करो हर वर्माय के माही भेजता हूना हां हां रुको ए ओटो बेटा और ते चलाओ ना ए ओटो क्या गलियों में लेके जा रहा है जल्दी चल तू जल्दी चलाना और जो हूं यह लो बेटा यही हूं मेरी जान आ रहा हूं यह लीजे चुटा यह क्या भी सी दिये मेटर में असी हुआ है जाए न अच्छा ए हलो तुम पागल हो क्या कुछ सुनाई नहीं देता तुम्हें जान बूच कर यह सब कर रहे हो ना ऐसे ओटो चलाते हैं आवास देने पर भी नहीं रोकते अपने आपको समझते क्या हो पुलीस मैं कमप्लेन करूँगी तब पता चलेगा जगड़ा करके क्या फाइदा दुपट्टा आकर आटो पे गिरे यह आटो आकर दुपट्टा पे गिरे भटता तो आखिर कर दुपट्टा ही है यार चले अहां से अब किसको बोला बे मेरा नाम जयान ही है जयनी जी मुझे शामलाल थेटर जाना है चलोगे क्या अभी टाइम कितना हो रहा है दस बच के पचास मिनट तो मीटर से पचास रुपया ज्यादा होगा इतना जादा क्यों जी देखो पैसेंजर ओटो मुवी के ब्लैक टिकेट से भी बढ़कर है जितना होगा लेड उतना बढ़ेगा रेड जॉनी जी हमारे फेबरेट इस्टार की मुवी है जी टिकेट भी मुझे ब्लैक में लेना पड़ेगा कुछ तो सोचिए ना जी पहले कि पचास जी आप सो बढ़ेगा क्यों जी पहले कहा था ना जितना लेट होगा उतना रेड बढ़ेगा उमारी मजबूरी ही हमारी आमदनी है सोच लो जितना लेट करोगे उतना रेड बढ़ेगा इसे पैसंजर रोज मिलने चाहिए ओटो फिर से यही है फिर से यही गायत्री कॉलेज आए बैठिये जल्दी चलो कॉलेज के लिए देर हो रही है यह कोई शताब्दी एस परस नहीं है जो में जल्दी भगादूँ अच्छा में तो यही समझ कर बैठी थी माँ माँ उठो मैं सर सर सा ओटो रोकिए सर मेरी माँ ठीक नहीं है भाईया भाईया ऑटो रोकिये मेरी माँ सीरियस है भाईया अरे देखे रहो ठोले ध्यान से भाईया ध्यान से माँ ध्यान से आप यहां बेठिये हम हॉस्पिटल पहुँच गए आप ध्यान से उतरिएगा इन्हें समालना मैं बस अभी आया अराम से सिस्टा पेशन्ट को सलायन दयना कंटिन्यू कीजिए ओकी सर्थ बीपी चेक करते रहिए ओकी सर्थ रहिए औक्या तुम्हारी मा को कुछ नहीं होगा ध्यानक नोनका ठीक है भाया तो चले आजो कितना हुआ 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 रहने दीजे उस दिन पैसेंजर को छोड़ने के बाद मीटर अप करना भूल गया था मैं मुझे लगा वो रीडिंग आपकी है सौरी मैडम यह लीजिए कोई बात नहीं इसकी क्या ज़रूरत इंसानियत के नाते आज आज आपने कि जान बचाई उसके आगे यह सब कुछ भी माइने नहीं रखता कम से कम ऐसे तो उस अच्छे काम में मुझे हिस्सा बनने दीजिए प्यार की तू कोई तस्वीर है तू ही मेरे हाथों की लकीर है चांद उतर आया है जमी पर लग रहा है यूं जू गया है दिल को कोई लग रहा है यूं क्या हुआ गीदा फिर से जगड़ा हुआ ऐसा कुछ नहीं है आज उसने अपनी गलती मान ली देखने में अच्छा इंसान लग रहा है बेकार में ही मैंने जगड़ा किया पुरानी बातों को लेकर क्यों सोच रही है तू तूने कहा और उसने अपनी गलती मान ली अब छोड़ भी यार हाँ लेकिन बहुत रूडली बात की मैंने पता नहीं मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा तेरे बारे में वो कुछ भी सोचे उसके बारे में तू जो भी सोचे अगर कोई जगड़ा हो गई तो परिशानी हमें होगी ना चल कि अब थी कि अब दूम में तेर कि अबरे बारे में थे जब भी सोचे अबस जब भी दोड़ ले जब होगी जब एंब जब बारे में तूम और लेकिन गôm अचीब इंसान है, रोज तो बिना इंतजार किये ही आजाता था आज मैं उसका इतनी देश से इंतजार कर रही हूँ तो आई ही नहीं रहा है पता नहीं कहां घूम रहा होगा ओटो? गैतरी कॉलिज हाँ, बैठिए, बैठिए थोड़ा जल्दी चलिए ना पैसे ज्यादा दे दूँगी, मैं आप जल्दी चलिए आप रेट बढ़ाएंगी, तो भी मैं स्पिर्ड नहीं बढ़ा सकता क्योंकि मेरे पिताजी कहते थे बेठा, अगर साथ साल जीना चाहते हो, तो कभी बीस से ज़्यादा स्पिर्ड मत बढ़ाना इसलिए मैंने दस साल की जिंदगी में कभी बीस की स्पिर्ड क्रोस नहीं की इसलिए मेरे गाड़ी पर कोई स्क्रेच नहीं है और सर पर भी स्क्रेच नहीं ऐसे चलाएंगे तो मेरा एक्जाम मिस हो जाएगा एक्जाम मिस हो जाए तो दुबारा आजाएगी लेकिन जान चली जाए तो चा दुबारा आएगी नहीं न, इसलिए मेरे दादा जी कहते थे कस्तमर बगवान होता है कस्तिमर की सुरक्षाही हमारा फर्ज है महापुरुष्थे वो मुझे इसकी आदत है जी जौन छूटी से नहीं मेडम नहीं कस्तिमर की सुरक्षाही हमारा फर्ज है आपके लिए दूसरा रिक्षा कर देता हूँ आईए मेडम आईए आईए बहुत महान है तुम द्यान से जाना भाई जाओ जाओ एक्जाम का टाइम हो रहा है आप जल्दी चलिए अरे आप आज तुम यूनिफॉर्म पहन के चला रहे हो आप सुबह ही दोया है इसलिए पहन लिया वैसे हमेशे ऐसे जल्दबाजी करने के बजाए घर से जल्दी भी तो निकल सकती हो पहले ही निकली थी मैं तो एक फ्रेंड का इंतजार कर रही थी ओ, वो नहीं आई क्या नहीं, वैसे कल तुमने जिसे हॉस्पिटल में एडमिट किया था उनकी तबियात अब कैसी है, क्या दोबारा गए थे हाँ मैं गया था, वो ठीक है अगर तुमने उन्हें कल वक्त पर नहीं बचाया होता तो पता नहीं उनके साथ क्या होता मैंने कहा किया मैडम, जब कोई इंसान मुसीबत में हो इतनी मदद तो करी सकते हैं वैसे आप कभी बाइग पर जाती हो, कभी आटो में बात क्या है? पापा होते तो वही ड्रॉप करते लेकिन अभी यहां नहीं है न वो वीर की बाइग से जाओ तो कॉलेज पहुचने से पहले दो लोग हॉस्पिटल पहुच जाते हैं इसलिए उसके साथ आने से अच्छा है कि मैं खुद अकेले ही आटो से कॉलेज पहुच जाओ जॉनी जी घंटा खर जाना आएजिए ट्राफिक जाने मैंनि है जाना है मैं रेष्ट करना हूँ, मैंनि है सकता जॉनी जी प्लीज जी प्लीज प्लीज ठीक है, तुम इतना रिक्वेस्ट कर रहे इसलिए मैं चलूँगा मीटर से दो सो रुपए ज़ादा लोगा तब ही चलूगा दो सो ज़ादा इतना क्यों जी यह देख भाई यह ओटो भी एकदम सरकारी नौकरी की तरह है जिसे पाने के लिए रिश्वत देनी पड़ती है न यह क्या उस दिन फिल्म के लिए आपने सो रुप एक्ष्ट अलिए उसमें पैसे तुम गवा रहे थे लेकिन इसमें तुम पैसे कमाओगे हां तुमारी मजबूरी मेरी कमाई है हां ज्यादा सोचो मत नहीं तो रेड बढ़ जाएगा मेरी फूटी किसम चलो मेरी किसम जोरो पैं चला अ कर दो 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 किता नहीं जाना यह क्या देदी तु बेकार टेंशन मत ले आज बाइक पर नहीं बैठी कल तेरा साथ मंड़ पे बैठेगे ना उसकी बातों का बुरा मतमान यहां वेट नहीं कर सकता ऐसे लगना चाहिए अभी आया हूँ भगा सुरिया भगा हाई यह बैठी प्यार की तू कोई तस्वीर है तू ही मेरे हाथों की लकीर है चांद उतर आया है जमी पर लग रहा है यूँ छू गया है दिल को कोई लग रहा है यूँ गोदावरी कितनी सुन्दर दिखती है ना हमेशे की तरह तो है यह ब्रिज यह बोट यह पानी यह लोग यह सब वही तो है यह लो खालो इसके क्या ज़रूत अरे लो ना अरे लो वैसे तुम्हारा नाम क्या है सूरिया वैसे सूरिया तुम्हारे माता पिता क्या गड़ते हैं वो नहीं है मैं बच्पन से यह नाथ हूँ अश्चा कोई बात नहीं उसके बाद में राजमंडरी आ गया बाशा नाम के अग अटो ड्राइवर ने मुझे पाला यह भी अटो ड्राइवर बन गया तुम्हारे कोई दोस्त नहीं है लोग माबाप के बिना रह सकते हैं लेकिन दोस्तों के बिना बिलकुल नहीं मेरे इस दिन वो बाहर ही रहते हैं और मा हाउस वाइफ हैं सारा दिन घर के कामों में वो बिजी रहती हैं भाई है नहीं मैं अकेली हूँ इसलिए सारा प्यार सिर्फ मुझे ही मिला है और मैं अपने माबाप के साथ बहुत खुश हूँ मतलब तुम्हारे कोई सपने वगेरा नहीं है क्या अभी तक तो कुछ भी ऐसा नहीं है मेरा सिर्फ एक ही लक्ष है बीटेक कंप्लीट करना अरी ये क्या बात हुई पैसा है प्यार करने वाले माता पिता हैं कोई कमी नहीं है तुम्हें फिर भी तुमने कुछ डिसाइड नहीं क्या बीटेक कंप्लीट करने में अभी वक्त है ना उससे पहले कुछ डिसाइड कर लूगी वैसे तुमने क्या सोचा है मैंने रोज पीछे बैठे पैसेंजर के बताया रास्ते पर चलने के अलावा ये सब सोचने का टाहीं मेरे पास लेकिन ज़रूरत के हिसाब से ल जानू मैं बस आहीं रहा हूँ जरा एकना टुकना जानी जी अरजन्टी देवी चोग जाना है अपनी गल्फ्रेंड से मिल ले ज्यादा नहीं 400 रुप्या होगा ये क्या जब भी मिलते हो हर बर पैसे डबल कर देते हो गल्फ्रेंड के पास जाने के लिए इतना खर्चा त मेरी किस्मत ही खराब है दो बारा फंज गया बैठो ये भगवान बहुत देर हो गया हाहा आ रहा हूँ अब पकड़ में आया ये रोको किदर आओ ए लाइसंस है क्या लाइसंस के बिना ड्राइविंग कैसे करेंगे सर चलो दिखाओ पर्स का अगया है अलो बहुत ढूंड लिया चलो पांच तुरुपे निकालो पर्स यही था सर आर्ची बुग भी था मेरे पास बंद करके पैसे निकालो दो ढूंडने का टाइम भी नहीं देते इस पुलिस वाले ने तो आज मुझे ही बकरा बना दिया जाओ लेकिन पर्स कहां जा सकता है यह पर्स हां यह पर्स तो मेरा है तेरे पर्स कैसे आया हां जान बुच के चुराया था देखो अट वाले भाईया सो सोनार की एक लोहार की येस हां याद रखना अगर दो बारा मिलाना तो तुझे किक दिखाऊंगा क्या हुआ क्या हुआ अरे पीछे मत देखो मेरे पापा है क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ झाल झाल अब ये गरम पनी इतना फीका क्यों है एसे मत देख मुझे काम कर एक काम कर वो जो सिग्रेड है ना वो मुझे दे क्या हुआ यार इतना उधास क्यों लग रहा है कुछ नहीं हुआ यार कुछ नहीं तो चेहरा ऐसे क्यों बनाया जैसे कोई लाश लेकर जा रहा है अब कहा जा रहा है और कहा ब्यूटी पार्लर जा रहा हूं ब्यूटी पार्लर तो ब्यूटी पार्लर जा कर भी मेरे जितना सुंदर नहीं बन सकता समझें क्या चाहिए बैर सही नहीं है यार अच्छी तो है चाहिए कि नहीं तेरी बात कर रहा हूं मैं देख रहा हूं तीन चार दिन से तु बहुत उदास है कोई परिशानी है तो बता तु जरूर कुछ तो छुपा रहा है मुझसे कुछ है तो बता मेरे यार एह कहां न कुछ ने बेकार में कहां गई होगे मैने तो फोन नमबर भी नहीं लिया ले लेता तो अच्छा रहता हाई क्या हुआ गीता को ढूड़ने आया हो क्या उसके घर पे फोन किया पर किसे ने उठाए नहीं क्या तुम जानते हो वो कहां है मैं भी यही जानने के लिए यहां आया हूं उसका हुआ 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 है है तुमहरी लव इस्टोरी इंजिनिरिंग पढ़ने वाली एक लड़की और एक आटो ड्रायवर के बीच प्यार अच्छी है बहुत अच्छी है वो लड़की को कहा ले गया कहें उसके पापा को तुम्हारे बारे में पता तो नहीं चल गया दोबारा तुम्हारी मुलाकात हुई बहुत एक्साइटिंग है बताओ बाद में क्या हुआ फिर समझाया कि वो दूरी हमें पास लाने के लिए थी सूर्या I miss you सूर्या तुम्हारे बिना मेरी जान चली गए थी गीता कहां चली गए थी इतने दिन नाना जी की हालत बहुत खराब थी इसलिए अचानक जाना पड़ा तुमसे दूर रहकर मैं खुद से दूर होती जा रही थी अब तुम्हारे बिना नहीं रह सकती अब तुम्हारे बिना मेरा चीना मुश्किल होता जा रहा है अब लब यू सो मच और भाई याल चाल है पता नहीं मैं देख रहा हूं आजकल तेरा मुड हर दिन बदल रहा है कल तक तो ऐसे लग रहा था जैसे आटो में पेट्रोल खत्म हो गया है लेकन आज यह लग रहा है जैसे पेट्रोल की टंकी फुल है क्या बात है वैसे टाइम के हो रहे है तेरी तो यह मुझे रोज टोर्चर कर रहा है एक और चाहिए दे पैसे दे दूगा यार एक और चाहिए और कोई पैसे के पीछे पड़ा है वैसे प्यार का क्या मतलब है प्यार धायक्षर है उल्लू में भी तो धायक्षर होते हैं तो क्या हम उल्लू है नहीं उल्लू तो नहीं हाँ है उल्लू ही है प्यार के उल्लू सूर्या जिंदगी बर हम ऐसे ही रहे तो कैसा लगेगा तुम सात रहोगे तो जिंदगी बर अच्छे लगेगा मा, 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 क्या हुआ मा आपको, किसके साथ घूम कर आ रही है तू, हाँ, पहले तो टाइम पे घर वापस आती थी, मुझे लगता थे कि पढ़ाई कर रही है, पीट पीछे ऐसे गुल खिला रही थी तू, बच्ची बच्ची कहकर लाड करना मेरी गलती थी, मेरी गलती थी, म थी, हाँ, मैं गलत थी, ये क्या, प्यार भी किया तो रिक्षे वाले से, सूर्या बहुत अच्छा इंसान है, मा, बस कर, उसके साथ आटो में बहुत चिपक रही थी, और उपर से उसकी तारीफ पे तारीफ किये जा रही है, मतलब, मतलब इतनी जल्दी इतना प्यार, हाँ मैंने उससे प्यार किया है, मा, कोई गलती नहीं की, बस और कुछ मत बोल, हमारी तो नाक कटवा दी, तुने, सब, सब हमारी गलती थी, हमारी गलती, देख गीत, अब जो हुआ सो हुआ उसे भूल जा, उस ओटो वाले से दुबारा मत मिलना, तेरे पापा को अगर इस बारे में पता चला ना, तो हम दोनों को जान से मार डालेंगे वो, समझ गई? हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है मैं भी क्या करता सर हुआ है लडकी जबरदस्ती कर रही है तो तुम क्या कर सकते हो यात्रीकण किरप्या ध्यान दे राजमंडरी से चेन नहीं जाने वाली बस स्टेंड नंबर दो से रवाना हुने के लिके त्यार है मैं चलता हूँ देखो सुर्या तुम अच्छे इंसान हो तुम्हारे साथ सब अच्छा ही होगा मैं दिल से चाहता हूँ कि तुम्हारा प्यार सफल हो अल्ड़ बेस्ट थांकियो सब्सक्राइब एक पानी की बोतल दीजिये इतनी देर के होगे वो सब में बाने बताऊंगी पहले चलो थीक है चलो सुनिये, हैधराबाद की बस कहा मिलेगी? वो दिखो, जा रही है चलो अ, भी है, गीता चलो, चलो, चलो आ जावाजा चलदी चलो, जल्दी चलो अ, चलो असथ गीता हमने क्या कमी wreckी थी जो उसके साथ चली गई बच्पन से लेकर आज तक कभी कोई कमी नहीं रखी लाड़ प्यार से पाला है हमारे प्यार में ऐसी क्या कमी रह गई थी जो उसने ऐसा फैसला लिया शुरू से स्कूल कॉलेज में फ़स्ट आती थी तो मैं अपनी बेटी के बारे में सब को बताता था अब क्या बताऊंगा कि वो एक आटो वाले के साथ भाग गई ये बात जानते हुए भी मुझसे चुपा कर तुमने बड़ी गल्ती की है नहीं जी बस मुझे सब पता चल चुका है कल बस टेंड में अकेला बैठा था तो बात की अपनी लव श्टोरी पूरी सुनाई उसने जब सुन रहा था तो पता नहीं था कि वो मेरी बेटी को ले जाने वाला है ची किसी बाप के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए आपकी बेटी सुर्या नाम के आटो ड्राइवर के साथ चली गई आप कैसे जानते हैं कि उसी के साथ भागी है उसी ने बताया सर क्या उसी ने बताया हाँ सर प्यार की शुरुआत से लेकर हैद्राबाद जाने तक सब कुछ क्लियर लिए उसी ने बताया मुझे सर फिर भी आपने कुछ नहीं किया ये तो पता था कि ओ भागने बस्टेंड आया था लेकिन मेरी बेटी के साथ जा रहा है ये नहीं पता था बहुत कन्फ्यूजिंग है वैसे आप उसे कैसे जानते हैं क्या बताऊं सर ओ परिशान था इसलिए पुछ बैठा मतलब कोई दुखी हो तो बात किये बिना नहीं रह सकता इस तरह से उससे मेरी मुलाकात हुई लेकिन मुझे क्या पता था कि ओ मेरी ही आँकों के सामने मेरी ही बेटी को भगा कर ले जाएगा आपके सामने भाग रहे थे तो रोख सकते थे थे ना तब मैं चेन्नई की बस में था सर उतर कर आने से पहले उद्वना हैदराबाद की बस में बैठ गए कुछ भी किजिए जल्दी पकड़ लीजिए सर रसाद सर उसके किसी दोस्त से पता करो कि वो कहां गये है जी सर उसका एक दोस्त है सर लेकिन उसे कुछ ही नहीं पता ये भी उसी ने बताया हम अपनी सर्विस में इतना टिपिकल केस कभी नहीं देखा ठीक है ठीक है हम कुछ भी करके उन्हें पकड़ लेंगे आप जाएए कोई खाबर मिलेगी तो कॉल करूँगा जी सर पहले किसी होटल में चलके फ्रेश होके सोचते हैं कि हमें क्या करना है सुनिए पास में कोई होटल है हाँ है कितना हुआ मीटर के सो पचास एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पर क्यों हेलो मैं भी तुम्हारी स्कूल में पढ़ा हूँ राजमंटरी में मीटर जितना दिखाता है उतना है लेते हैं अरे क्या बात कर रहे काका तुम्हारे शेहर में लड़का बिना कुछ जाने बैक उठाकर लड़की को भगा कर लेका रहाता है क्या लेकिन हमारे यहां तो ऐसी ही आते हैं निकालो देट जो रुब्या निकालो सुनिए रूम चाहिए दिन के आठ सो कितने लोग रहेंगे दो लोगों के लिए राजमंटरी से आये हैं दूसरा कौन है दिखनी रहें अम् अहां शादी हुई है नहीं जी भाग क्या हो क्या माफ कीजिए ऐसे लोगों को हम रूम नहीं देते हैं ठीक है आप जाएए रूम चाहिए सर देन के आठ सो लगेंगे कितनी लोग रहेंगे दो लोग दूसरा कौन है लड़की है शादी हुई है नहीं सर शादी के बिना भाग कराय हो क्या मैं ऐसे लोगों को रूम नहीं दे सकता जाओ यहां से रूम चाहिए आईडी प्रूफ है बिना किसी आईडी प्रूफ के यहां रूम नहीं देते ऐसे ही हैदराबाद आ जाओके तो रूम कैसे मिलेगा चलो जाओ चलो चलते हैं सुभा से ऐसे ही घुम रहे हैं अब मुझसे नहीं होगा तुम चिंता मत करो कहीं न कहीं तो मिली जाएगा अब चलो क्या हुआ रूम चाहिए हाँ जी मेरी पहजान वाला है फोन करता हूं हलो हलो गिरी टू लेट गिरी पैसा है तो गिरी मिलेगा गिरी चाहिए तो पैसा होना चाहिए यार यहां एक पार्टी है उन्हें रूम चाहिए पांच माना बहुत मुश्किल है आएम सॉरी दो मिनट माँ तो प्रॉबलम है क्या है यही है वो हाँ यही है नाइस मीटिंग यू चिंता मत कीजिए शादी शुदा कुवारे जिसकी शादी होने वाली है शादी होकर तलाक लेने वाले को भी रूम दिलबा सकता हूं यही तो है चलो हाँ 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 बाए इस ओके आईए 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 देखा लुक देखा व्यू कितना सुन्दर है आप इसी राज भॉन में रहने वाले हैं आईए आपको इसी में रहना है हाँ इस रूम का रेट तीन सो है माहिने का नहीं दिन का इस फरनीचर और इस किचिन के दो सो ज्यादा होंगे पूरे मिलाकर पांस सो सुबह सुबह आपको जगाने मैं ही आऊँगा वेक अप कॉल आपके जे में पैसे होंगे तो आप रूम में रहेंगे नहीं तो सड़क पर हो कि आपकेज कैसा रहेगा विकली पैकेज मस्त रहेगा एक हफते के पैसे पहले ले लूगा कैसा रहेगा रहने दीजिये यही बैटर है बता ना भूल गया फोलर कैने इंफोर्मेशन इस्टोक बार्केट की तरह मेरे मूड के यसाप से रिट बढाता रहता हूं मूड अच का भाड़ा 500 कल का भाड़ा 500 आपकी शादी नहीं हुई है इसने 400 टेक्स पूरे बिलाकर 1400 मेरे हाथ में दो तो मैं चला जाओंगा अरे तुम बहुत समझदार हूं यह मैं समझना कि बागी के 100 नहीं दूंगा मैं इमानदार हूं मैं यह लो तुम्हारे सौब कल तक हम दोना का कोई लना देना नहीं परसो सुबह मिलते हैं जो भी हो लेकिन जोड़ी बहुत सुंदार है अच्छी है तो कंसेशन नहीं मिलेगा मैं जा रही हूं तुमा जाओ सुनिये कुछ पता चला क्या नहीं वसू पुलिस में सारे स्टेशन में इनफर्म कर दिया है अलेडी मैंने अपने दोस्तों को भी बोल दिया है वो भी ढूंड रहे हैं वो अभी बच्ची है जी उसे तो कुछ भी नहीं पता उसके बारे में सोच के मुझे मुझे बहुत डर लग रहा है जी दुखी मत हो वसू कल मैं और वीर हैद्रबाच जा रहे हैं कहीं भी ओ ढूंड कर ले आएंगे तो अब आगे क्या करना है अब शादी ही तो करनी होगी ना क्या कह रहे हो इतनी जल्दी शादी उसके लिए तो अब ही वक्त है ना यह क्या हम लोग घर से भाग कर आया है ना अब शादी नहीं करेंगे तो लोग क्या कहेंगे पहले हमें सेटल होना है सेटल होना मतलब जी उने के लिए पैसे कमाने हैं, घर का रेंट, बिजली का बिल, दूद, सबजियां, ऐसे बहुत से खर्चे होते हैं ना, इसी लिए, देखो, अभी हम दोनों ऐसे साथ रहें या शादी करके साथ रहें, खर्चा तो वही रहेगा ना, हमारे घर के नीचे अंकल की भी शादी हो जल्दी से बच्चे पैदा करके जिम्मेदारिया समझ लेते हैं, क्या बोलती हो? मैं होटल्स में जाके पता कर क्याता हूँ अंकल, ये लोग होटो, आप यही रुकिया हैं, हम् इस रड़की को कहीं देखा है क्या है? जी नहीं, एक बार देहान से देखे बताओ ना, नहीं, मैंने नहीं देखा, ओके, जी नहीं, ओके क्या है? सुबह, सुबह कौन आगया? ऐसे क्या देख रहे हो, पैसे दो, उस दिन कहा था ना, दूर खटकटाते ही, पैसे हाथ में रख देना, गेता पैसे कहा न रखे हैं, वही है इन विकारियों को कोई काम धंदा नहीं है क्या, सुबह सुबह आ जाते हैं सुनो, चंदमुकी, विखारी नहीं, गिरी आया है, टूलेट गिरी, देख कर बात करना सीख लो सुरी जी, आवाज सुनकर ऐसा लगा क्या कहा, सुबह सुबह मुझे ही पंच अरे नहीं जी फ्लाय ओवर के नीचे रहने वाले थे, उपर पेंट आउस में लाकर रखा मेरा मजा कोड़ाना बंद करो, ये ठीक नहीं है हाँ बुरा मत मानिये, पैसे ले लीचे रुको हाँ हालो, दिस इस गिरी, टूलेट गिरी क्या रूम चाहिए, पंजा गुट्टा में हाँ, जे में पैसे होने चाहिए, पाकिस्तान में भी रूम दिलवा दूंगा हाँ, वास्तू, इस्ट फेसिंग चाहिए, देखो, पैसे हो, तो सूरज को भी आपनी तरफ कर सकते हैं, हाँ, वास्तू की चिंता मत करो हाँ, पंद्रे मिनट में आऊ, दस मिनट में आऊ तो कोई प्रावलम है क्या, रख फोन रख, तुम पैसे दो, पता नहीं कहां कहां से फोन करते रहते हैं सौरी गीता, वो गलती से हाथ लगया तो ये गिर गया था, थोड़ा ध्यान रखना चाहिए था ना, ये मेरा फेवरेट गिफ्ट था, मापापा ने दिया था, मैंने जान बूझ कर ऐसा नहीं किया है गीता, वो पैसा निकालते वक्त हाथ लगया तो ये, हाथ लगया, इतना कीमती है, वैसे भी तुम्हें कैसे पता चलेगा, मापापा से दूर आकर भी इसे देखकर ऐसा लगता था, वो मेरे साथ ही है, तुम्हारी गलती की वज़ास से वो निशानी भी खतम हो गई, सौरी गीता, गीता, सौरी कह रहा हूँ ना, प्लीज, मुझे कुछ देर अकेला छोड़ दो, कब तक ऐसे बैठी रहोगी तुम्हा, तुम सुबह से नाराज हो, कम से कब कुछ तो बात करो, जो करना था कर लिया, अब क्या बात करूँ? अरे कहा न, मुझे से वो गलती से हो गया, उसके लिए इतना नाराज होने की क्या ज़रूरत? तुम नहीं जानते, वो मेरे लिए कितना कीमती था, मेरी फिलिंग्स तुम नहीं समझ सकते, क्या समझू? अरे? इसमें समझने चैसा क्या है? मना रहूं तो नकरे कर रही हो, अन्जाने में गलती हो गई, उसके लिए सौरी बोला न, इतना मना रहूं तो भाव खा रही हो क्या? समझती क्यों नहीं? तुम्हारी गल्ती नहीं है, तुम्हारे माबाप की गल्ती है, जो इतना सर पचड़ा दिया बसपन में ज़्यादा प्यार मिल जाता है न, उसकी आदत होकर बड़े होने के बाद ऐसे प्यार करने वाले के सामने जित करती हो आप ही बताईए दीदी, जब हमें प्यार हुआ था, इसने पहली बार एक रिंग गिफ्ट की थी कल फ्रेंट्स के साथ पार्टी में गया था, वहां पर्स गुम हो गया, तो मैं क्या करता, रिंग गिर्वी रखकर पार्टी इंजोई कर ली अब खुश होने के बजाए, ऐसे मूँ फुला कर बैठ गई, जैसे मैंने कोई बहुत बड़ी गलती कर दी हो चीज को चीज की तरह देखना चाहिए, लेकिन यही मेरी जान है, मैंने इसे प्यार से दिया है, इससे मेरी फिलिंग जूड़ी है, इस तरह के फालतू के ड्यालक्स बोलने से क्या फायदा है, बताईए अब इसमें मेरी क्या गलती है दीदी बाई, क्या यह, मुझे थपर मार दी आ, दीए, दीए, बाई, भाइ, बाई, भाई, बाई, स्यक्सक् Margaux सब्सक्राइब से मैं शूरी बोलता हु और इस्नी जुड़ से मारा गल गे का यह ए इसके सो कीण Lau मेरे झाल झाल यह लीजे मेरा मूर ठीक नहीं है क्या हुआ सर कल मुझे लगा कि इंडिया जीट जाएगी लेकिन हाल गई अरे दुखी मत हो यह सर नेक्स टैम जीट जाएंगे जीतने के लिए दूसरा मैच नहीं है न वहीं फाइनल था वो मैच हार गए इसलिए मैं बहुत दुखी हूं इ कुम बस पैसे तयार रखो मंत्रा ले में भी रूम दिला सकता हूं है आई पापी आई पापी पूच मैं पानी नहीं आ रहा है नहीं आएगा कैसे आएगा लड़किया बातरूमे जाये तो बिलकुल नहीं आएगा हेलो यह कैसा जवाब है मैं क्या पूच रहीं और तुम क्या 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 रहे हो अरे चाचा बिना पानी के नहाएंगे कैसे उसमें क्या है बेटा आप बातरूम पे जाएए पानी आ जाएगा आप जाएगा मुझसे इस तरह से बात करता है और इससे इतनी अच्छे से बागल है क्या सुनो गीता मैं बारो के आता हूं क्यों क्यों क्या कोई काम ढूणने के लिए मैं भी आऊंगी क्यों नौकरी ढूणने के लिए इस वक्त हम दोनों का साथ में बाहर जाना सही नहीं है इस वक्त मेरा यहां अकेले रहना ठीक नहीं है बात को समझो गीता तुम ही समझो हम सा मेरे साथ आओंगी इस कमरे में अकेले रहना मुझसे बिल्कुल नहीं होगा मेरी बातों सुनो कुछ मत कहो जाएंगे तो साथ ही बाहर जाएंगे नहीं तो तुम भी घर परी रहो क्या करना है तुम डिसाइड कर लो अरे सुनो यार मैं शीनू के रूम पे आ गया हूँ तुम भी जल्दी से यहीं पे आ जाओ मास्ट पार्टी करते हैं वो अभी फोन नहीं उठा रहा है उसे पता नहीं क्यम लोग पार्टी करने वाले हैं यार उसका धरवाजा तो खुला हुआ है लगता है वो अंदर ही है मे मैंने कहा था ना कि लोगों को इवाइट करके किसी और के साथ गूम रहा है यहां है एक और है दोनों मिलके लड़की के साथ मसे कर रहें एक ने रुख जड़ा वो का है इसने मुछे क्यों मारा व पॉस तुम दोनों क्यों मार रहा हो मतलब तुम वह नहीं हो अच्छा श्रीडू का है पहले वो यहाँ पर रहता होगा अब हम यहाँ पर रहते हैं यह शुरू में ही बता सकते थे ना यह तुम पहले भी पूछ सकते थे थे ना ए पाटी कैंसल तुम जिसे फोन कर रहा है वो सुचोप है पता नहीं सुब खिसका चयरा देखा दा इस फोटो वाली लड़की को देखा है नहीं देखा इस फोटो वाली लड़की को देखा है क्या आपने देखा है क्योगा श्रीनू नहीं है क्या लड़का तो मस्त गुलाब जामुन की तरह है देखकर खाने का मन कर रहा है वम लोग यहां पर नहे हैं श्रीनू को हम नहीं जानते है यह तो श्रीनू से भी भारी है आज मौका बहुत अच्छा है आज तुम्हें मौके का फाइदा उठाई लेते हूं आजा जानू अगर यह लड़की खड़ी है अगर यह लड़की नहीं होती तो मैं आज नहीं छोड़ती वैसे भी में लड़का लड़की में कोई फर्क नहीं करती प्लीज, कमॉन, मेरे लिए दोना एक ही है इतना अच्छा मोका था अगर मेरे श्रीनू होता तो वो ऐसा मोका कभी नहीं छोड़ता यह भगवानी श्रीनू कोणे मेरे धिमाग खराब तुजा पर्या एक मोका प्लीज खोलो ना चला गया क्या राजा आइस्क्रीम खाओगी? नहीं एक मिनट दो औरेंज आइस्क्रीम लेना यह लो अरे ले लो तुम्हारे लिए ही है वैसे यह श्रीनू कौन है मुझे अच्छा नहीं लगता है उसके नाम से हर रोज कोई ना कोई आता है वहां से जल्दी खाली करना होगा और अभी कहां जाएंगे? तुम प्रॉब्लम जानती हो ना कुछ दिन बाद दूसरा घर ढून लेंगे कोई भी हो, मुझे क्या करना है? सुनो, कल गवर्मेंट वालोंने एक लीटर पेट्रॉल पर पांच रुपे बढ़ा दिये हैं इसलिए मैंने भी रोम कारेट पचाश रुपे एक्ष्णा बढ़ा दिया है सब जोड़ कर दे दो पैसे तो बढ़ा रहे हैं लेकिन पहले ये बताईए इससे पहले यहां कौन रहता था? तो मैं उससे मतलब? तो मैं उससे क्या लेना देना है? लेना देना कैसे नहीं है? कल कोई beer bottle के साथ आकर पता नहीं क्या-क्या बखकर गया ऐसी जगा लड़किया कैसे रह सकती है? पैसे लिए है ना? अच्छा रूम देना चाहिए न बहुत ज्यादा मत बोलो, बिना शादी के साथ रहना ही इल्ली गल है फिर तुम्हे ऐसा रूम नहीं तो क्या, फैमिली रूम दिखाएंगे ज्यादा मत बोलो, मुह तोड़ दूगी मुह तोड़ेगी, तुम अपने आपको समझती क्या हो? क्या समझती हूँ, बताओ तुम लोग रोड़ आजाओगे, बोल रहा हूँ मैं पता चलेगा, फ्लाइवर के नीचे सोगे, समनी जाना, पूरा मूट खराब कर दिया तुम पागल होगी हो क्या, वो ब्रोकर है तो इसका मतलब जो मर्जी आए वो बल दोगी वो नहीं होता तो घर नहीं मिलता, अरे क्या है यार ये, वो कोई समा सेवा कर रहा है, जो इजज़त से बात करूँगी जो भी कर रहा है पैसे लेकर ही तो कर रहा है, लेकिन पैसे के बावजुद क्या, होटल वाले में कम ना दिया ना, वकर ये नहीं होता तो हमें उस फ्लायवर के नीचे रहना पड़ता, वैसे भी तुम उसके साइट क्यों ले रहे हो, क्या मैंने कुछ गलत कहा, कल उस आद मी तुमने मुझे आइटम कहकर किस तरह से बात की तुमने देखा ना, यह सब सुनकर भी तुम चुप रहे तुम्हें क्या चाहिए, कोई काम नहीं है, कभी लड़के नहीं देखे क्या आपने इस लड़की को देखा है क्या इस लड़की को देखा है क्या यह लड़की काफी बहुत अच्छी बनी है मुझे तरह नहीं मैं सच कह रहा हूँ कहा है वो किस की बाद कर रहे है हम उसे नहीं जानते जो रहे, जुट बोल रहा है क्या या वो यहीं रहकर तुसे नाटक करवा रहा है हड़िया तोड़ दूँगा भाई, धोड़ो उसे ठीक है भाई सर, हम यहां नहीं आ है हम किसी को नहीं जानते गिरी नाम के एक ब्रोकर ने हमें घर दिलाए था अंदर कोई नहीं है बाई कोई नहीं है अरे वो बड़ा लफंगा है कर जा कर के बाहर गुमता है उसके कमरे में क्यो रह रहे हो दिखने में बच्चे लगते हो लियान से रहना हे चलो उस बिन जब गिरी से जगडा किया था तो उसे सपोर्ट कर रहे थे न अब क्या कहोगे मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा आगर हो ग्या रहा है अरे हर छोटी बात पर गुस्सा करती हो तुम चाहती क्या हो गुस्सा नहीं तो क्या करूँ एक बार मेरी जगा रहकर सोचोगे तो समझ आएगा मैं कितने दुख और परिशानी से गुजर रही हूँ क्या समझ आएगा तुम क्या जानती हो मर्द की परिशानी जब से आयो देख रहा हूँ क्या चल रहा है ये सब सीधा साधा मिल गया है इसलिए बच्चा समझ के खिलोने की तरह खेल रही हो तुम औरत होकर मर्द को खाना बनाने के लिए कहती हो कपड़े दुलवाओगी ज़ाडू लगवाओगी पेचरा पांच दिनों से इस बात को अपने दिल के अंदर छुपा कर बहुत दुखी हो रहा है अगर ऐसे ही तुमारे साथ करे तो महिला आयोग ती वी चैनल कानून भी है तुमें कैं लगता हमारे लिए कोई नहीं है एक मर्ड दूसरे मर्ड का साथ दे तो काफी है कोई महिला अत्यचार नहीं कर सकती तुम दुखी मत होना बेटा, मैं तुम्हारे साथ हूँ गरजने वाला कभी बरसता नहीं है जगड़ा करने वाली औरत कभी घर नहीं बसा सकती इनको तो सबक की ज़रूत है तुम चुपचाब यहां से चले जाओ नहीं तो मैं खुद नहीं जानती मैं क्या करूँगी नहीं जाओंगा, क्या करोगी तुम्हारी तरह लड़कों के उपर अत्यचार करने वाले औरत को बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए तियार जेल में डाल देंगे, तो समझ में आएगा गीता, उसमें कुछ ज़्यादा बोल दिया होगा लेकिन उसे मारना गलत है क्या गलत है? तुमने सुना ना, वो औरतों के बारे में कैसे बात कर रहा था? अच्छा, आप समझी, तुम्हारी तरफदारी कर रहा था ना? मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा की था, आजकल बहुत जिद्धी होती जा रही हो तुम उस दिन मैंने कहा गलती से गिफ्ट तूट गया, तुमेरी बात नहीं मानी, छोटी-छोटी बात को लेकर जगडा कर रही हो आज तुमने बाप के उमर के आदमी पर हाथ उठा दिया मा पापा का दिया गिफ्ट आखो के सामने तूट जाये तो भी चुप रहूँ मेरे सामने कोई भी कुछ भी कहे सिर चुका अगर खडी नहीं होगा सिचुएशन के हिसाब से ज़स्ट नहीं करेंगे तो जीना मुश्किल हो जाएगा मैं एज़स्ट नहीं करूँगी अच्छा, अगर मुझे ये बात पहले पता होती तो बहुत अच्छा रहता तो तुम क्या कर लेते, बोलो, क्या करते हाँ, तो मैं उस दिन तुम्हारे साथ इस तरह भाग कर आता ही नहीं अच्छा, मुझे भी तुम्हारे बारे में पहले ही बता होता तो मैं भी तुम्हारे साथ नहीं आती तुम पर भरोसा करके मापापा को छोड़ कर आना ही मेरी सबसे बड़ी गलती है कर दो कि अ趣 entscheiden जीटा कहां चले गए थे तुमें यह भी निति सोचा कि मैं अकेले तुम्हारे बगारे इस घर में कयसे रही पाऊँगी यह सच में छोड़कर जाना जाते थे मुझे क्या इसलिए मुझे लेकर आये थे जानते हूँ मेरे मन में कैसे कैसे खयाल आ रहे थे अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं अकेले कैसे रह पाती बोलो तुम इसकी वज़ा से मुझे जगडा कर रही हो ना तुम्हारे बाथडे में गिफ्ट लेकर आया था मैंने शादी के बारे में रेजिस्ट्रार आफेस में बता किया हम दोनों को कल बुलाया है अच्छा ये तो अच्छी बात है इसे कहीं तो देखा है एए तुम लोग वही हो ना जो भाग कर रहा हो कैसे हो यहीं घर बसा लिया है क्या गुड गुड ठीक है एए सर जीप में बठाओ जी सर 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 चलो गाड़े में बेठो आफ जल्दी चलो बाहर आजाओ अब स्टेशन के बजाए हमें यहां लेकर क्यों आए सर तुमसे कुछ जरूरी बाते करनी है चला जा तुम उस लड़की को भगा कर लाए हो उसके पिताजी ने तुम पर 372-502 केस किया है अगर उन्हें बता दू कि तुम पकड़े गए हो तो कम से कम 15 साल जेल में रहो गया अगर कोट ने तुमें छोड़ भी दिया तो उसके पिताजी नहीं छोड़ेंगे इसलिए मेरी बात दियान से सुनो जो मैं कहता हूँ वो करो ओके उस लड़की से भी बात करनी है चलो हलो तुम आओ हम आओ देखो मैंने उससे बात कर लिये है वो मान गया है तुम भी सोच लो तुम्हारे पिताजी के लगाए केस की वज़े से उसकी जिंदगी बरबाद हो जाएगी इसलिए मेरी बात मानने में ही भलाई है प्लीज सर हमें छोड़ दीजिए हम चले जाएंगे दोनों को छोड़ने के लिए तुम्हें मेरे साथ एक रात भी तानी होगी है सर हमें छोड़ दीजिए सर प्लीज सूर्या सूर्या दर्वाजा कोलिए सर सर दर्वाजा कोलिए छोड़ मुझे हट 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 चलो किता कहा है तू बिर्यानी लेने आया वो मुझे मार कर लड़की गुले के भागया जल्दिया जढمل को छोड़का मुझे माम मुझे मुझे सर कित्व कित्ड़ हमारे पुली स्टेशन के दायरे में भागे हैं देखते हैं कहां बाग कर जाएंगे चलो स्огरिया! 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 स्огरिया काओ! कि अप्डिता कि अप्डिता कि अप्डिता गीता प्रूइज व्रूँ अप्रूँ युण पुर्ण वेटा? लगता है अकेली हो बहुत देर से देख रहा हूँ, कोई परिशानी है बताओ क्या हुआ कहां जाना है? मैं शेहर में नहीं हूँ कल मैं और मेरा बॉइफरेंड साथ में आ रहे थे तो अचानक हम दोनों बिछड गए अच्छा, ऐसा हुआ है वो इसे कुछ खाया पिया? एक काम करो मेरा घर यहीं है मेरे साथ चलो, तुरेश हो जाना ठीक है? तुम ढरो मत मैं हुना चलो आव वेटी आव वेटी अपना ही घर है आई मीन, मेरा ही घर है प्लीज कम इन कम आउ सभी घर वाले शादी में गए है उस तरब बातरूम है फ्रेश हो जाओ फिल कमपर्डेबल नो प्राब्लम, गो जाओ प्राब्लम, अप्राब्लम, शाओ अथ जाओ प्लीज, जाओ जाओ प्लीज, जाओ तुम्हारे जैसे लोग पहले शराफ़त दिखाते हैं और मन में घटिया खयाल रखते हैं और अकेली लड़की को देखकर सही गलत तुम्रे लिहाज सब भूलकर जानवर बन जाते हैं ये भी नहीं सोचते हैं कि तुम्हारे घर में भी औरत है अगर तुम्हारी बेटी होती और उसके साथ भी ऐसा होता तो तुम्हें कैसा लगता मजबूर लड़की का फायदा उठाते हो औरत की इज़द करना सीखो अपनी घटिया सोच को बदल दो तुम्हें भी किसी औरत नहीं जन्म दिया है ये मर्यादा भी भूल गए औरतों से ही ये संसार चल रहा है समझ में आया और क्या हल चले बहुत इनों बात मिले हो आपने इस लड़की को देखा है क्या है लड़की कोन है मंगेतर जी कहां से हो दूसरे शहर से पोटों में तो लड़की बहुत चमक रही है जवान है ना किसी के साथ भाग गई होगी कहा दना कहा दना इतने हटे कटे लंबे होकर लड़की भाग रही थी तो क्या कर रहे थे जब ज़वान लड़की घर में है तो इतना तो ध्यान रखना चाहिए कोलर मेरा नहीं बगाने वाले का पकड़ना चाहिए वैसे भी भागने के बाद फोटों लेकर घुमना नहीं चाहिए इस तरह फोटों लेकर घुमने से लड़की नहीं मिल जाएगी चल निकाल बड़ा या तो क्या बुर्ला तुम पैसे खुद हमारे पास चल कर आने चाहिए तूम सही क्या रहे है बिल्कल है एए शूरिया इदर आ इदर आ इदर आ इदर आ आ आ जा कहां चले गए थे दो दिन से घर पर आ रहा हूं गर पर ताला लगा हुआ है कां गये थे सर वो सूरिया तुम्हारा इस एरिया में गुमना ठीक नहीं है मैंने सुना है कि तुमने पुलिस वाले को मा रहा है तो वो पुलिस वाला तुम्हें डूड़ते को जरूर आएगा इस वक्त गीता उन्हें मिल गई तो बहुत मुसीबत हो जाएगी गीता का कोई फोटो है क्या? वो तो नहीं है ठीक है चलो डूड़ते हैं कर दो पुलिस वाले को जरूड़ते हैं बेठा इस लड़की को कहीं देखा है नहीं सर तुनिये इस लड़की को कहीं देखा है नहीं देखा जी लड़की को कहीं देखा हैं भाई इस लड़कियों कहीं देखा है क्या नहीं भाई आपने देखा है क्या जी नहीं नहीं देखा थैंक्यों भाई आओके अंकल जी हर जगर ढूंड लिया कहीं नहीं मिली वो ठीक है आओ चलते हैं अब क्या करेंगे सूरिया अब क्या करेंगे सूरिया पता नहीं प्यार इतना आसान नहीं है इसमें हर पर लड़ने के सेवाए जीत नहीं सकते जिससे प्यार किया है उसे बचाने के लिए और उसके मातापिता की कमी पूरी करने के लिए जिन्दगी बर मेहनत करनी पड़ती है तुम पर और तुम्हारे प्यार पर भरोसा है वो जरूर मिल जाएगी ए सुनो, इस ललक्की को कहीं देखा है क्या? नहीं देखा सर नहीं देखा? चल चल वो यहां कुछ नहीं जानती घरो और पार्क के सिवाए क्या हुआ होगा? कहां गया होगा आखिर? इसने बड़े शहर में मैं उसे कहां डूनो अब उसे कहां ढूंडू मैं? कुछ समझ नहीं आरा, कहां जाओ? कहीं पुलिस तो लेकर नहीं गई होगी? नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता वो जहां भी होगी ठीक ही होगी मेरा दिल यहीं कह रहा है कुछ भी करके मुझे असे ढूंडना ही होगा जो भी हो मुझे मेरा सूर्या चाहिए वो जहां भी हो, कुछ भी करके मुझे ढूंडना होगा जanu बास धुझे वो जास लुझे बास झाल झाल कि अच्छों कि अच्छ फे निए अच्छ अच्छ थे घुड़िया वसुड़िया अब भी घूमी रहे हैं, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली तुम घवराओ मत हिमत रखो, मैं गीता को साथ लेकर ही घर आऊंगा, ठीक है? ठीक आप यहां कैसे सर? कैसे क्या? मेरी बेटी कहा है? आपकी बेटी? कौन सर? गीता, गीता, उस दिन बस्टेंड में पूरी कहानी सुना कर मेरी याकों के सामने, गीता को लेकर भाग गया गीता, आपकी बेटी है? ये बात मैं नहीं जाना है नहीं जानता है, नहीं जानता है दू लड़की बोले के भाग आ अर्ब नाटक कर रहा है पता कहा है वो? बता यलने मैं बात कर रहा हूँ न रुको इधर आखा ड़क और है है या बता मेरी बेटी कहा है सर वो किया है चूप के हम है बता अभी हो कहा है आपको क्या बताओं समझ नहीं आ रहा सर क्या हुआ उसे क्या किया तुमने उसके साथ मैंने कुछ नहीं किया है सर अगर कुछ नहीं किया तो बताना कहा है तेरे साथ ही थी ना परसू हम दोनों शॉपिंग करके आ रहे थे और मारिया सर आपका गुस्ता करना जायज है मारिये मुझे प्यार का मतलब ममी पापा से चुपकर भगा कर ले जाना नहीं है मा की तरह उसकी जरुते समझनी चाहिए पीता की तरह उसकी रक्षा करनी चाहिए लेकिन भीच में ऐसे कैसे छोड़ दिया इतने दिन तु उसके साथ है सोचकर अपने आपको हिम्मत दी मैंने अब उसके साथ तू भी नहीं, मैं भी नहीं हूँ ओ कितनी परिशान हो रही होगी आप चिंता मत कीजिए सर उसे कुछ नहीं होगा उम्मीद करता हूँ जहां भी होगी ठीक होगी कैसे चिंता ना करें प्यार के पागलपन में भाग कर आ गए तुम लोग जानते भी हो बाहर की दुनिया कैसी होती है हमारे देश की राजधानी में 20 शहर के सड़क पर कुछ दरिंदों ने एक लड़की का बेरहमी से बलातकार करके सड़क पर फेक दिया भेडिये की तरफ पीछा करके भूख मिटा रहे है इसलिए आजकल जो लड़किया अकेले जंगल में घूमने से नहीं डरती वो समाज में लोगों के बीज घूमने से डरती है जानते हो क्यों? जानवरों को भी पीछे छोड़ दिया है मर्दों ने अगर अकेली लड़की देख जाये तो वही काफी है वो बेडिया उसके जीवन को बर्बाद कर देते हैं जानवरों चोड़ों बादूंगा तेरा गीता आवाज बत कर सूर्या जानदी बगा इदरी आ रहा है जानदी बगा जानदी बगा चोड़ा मुझे जानदो चोड़ा मुझे जानदो चोड़ा मुझे चोड़ा जानदो मुझे सूर्या जानदी बगा सूर्या चोड़ा मुझे जानदी बगा जानदी बगा जानदो मुझे सूर्या जानदी बगा बगाना शोलीया पिछागा इन्यान जल्दे बजी लुख कॉछ सोलीया बगआ बगा इन्या जल्ड़ जल्ड़ जल्दी सोलीया रुख कॉछ जल्दे जल्ड़िए चोर सो मुझे, नीज मुझे चाने दो चली जारा देरी किस पाथ किया दो चप चड़ा, चड़ा मुझे चाने दो मुझे हाई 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 तुुप कि चाने दो कि जोऽ लो हाई हाई कि मुप झाल झाल प्यार की तू कोई तस्वीर है तू ही मेरे हाथों की लकीर है चांद उतर आया है जमी पर लग रहा है यूँ छू गया है दिल को कोई लग रहा है यूँ मैं टतरोangen फो ही रहा है कि प्यूँ जम्हाद यह ऊंदिल ये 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 हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है झाल झाल